तो फिरेंड आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पेटियम पेविंट बैंक के डेविट कार्ड के बारे में अगर आप इंटरस्टेड हैं पेटियम पेविंट बैंक के डेविट कार्ड को यूज करने के लिए फिर मंगवाना चाहते हैं कि Paytm Payment Bank के debit card हम मंगवाएं तो किस परकार से आप मंगवा सकते हैं तो इस वीडियो में आपको full detail दूँगा कि किस परकार से आप मंगवा सकते हैं उसमें आपको क्या document लगेगा और कितने पैसे देने पड़ेंगे या फिरी में आएंगे और उसके क्या facility वो क्या facility देता इस वीडियो वो पूरी आपको जमकारीद हुआ तो वीडियो को end तक देखिएगा और बिना time based कियो वीडियो को start करते हैं लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि अगर चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe भी कर लिजेगा और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like कर देगे तो चलिए सुरू करते हैं तो सूपरेंड अपने mobile पर हमें यहाँ पर आ गए हैं उसके बाद आपको full के बाइस होना जरूरी है तो उसके बाद यहाँ पर सबसे नीचे आ जाईएगा सबसे नीचे यहाँ पर आपको यहाँ पर manage आपको दिखेगा यहाँ आपको दिखना करेंगे next पे जो भी आएगा side में हम फोटो केस्ट के दिखा देंगे तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं अपको black दिख रहा होगा तो यहाँ पर देख रहा है सबसे पहले लें वियू बेनिफिट और पर क्लिक करते हैं देख लिए आप फोटो में दिख रहा होगा तो वियू बेनिफिट और पर यहां पर क्लिक करते हैं आपको यह दिख रहा होगा तो यहां पर देखिए यहां पर जो भी आपको बेनिफिट है जो मैं आपको बता देता हूं यहा आप स्काइन करके किसी से भी पैसा ले सकते हैं डेविट कार्ड बिल्कुल फिरी में मिल जाएगा आपको देखिए यहाँ पर इस्वेंस चार्ड आपको 800 रुपे लगता है उसके बाद देखिए यहाँ पर है लॉस्ट डेविट कार्ड रिप्लेस्मेंट अगर आपका बैंका लगता है ना कि सिर्फ एटियम लेता है उसके बाद यहाँ पर बता दू कि एटियम से डेली कैस बिट्रोप लिमिट 25,000 कर सकते हैं जो कि काफी है हर बैंक का यहीं होता है 25,000 बिट्रोप कर सकते हैं उसके बाद देखिए एटियम ट्रांजेक्शन चार्ज यहाँ आप देख सकते हो आप कुछ डीटेल है जो पढ़ लीजेगा पांच को आपको ट्रांजेक्शन इवरी मन्त दिया जाएगा कि आप किसी भी बैंक से आप निकाल सकते हो तो यह सारी डीटेल को आप बढ़ियां से खुद भी पढ़ लीजेगा उसके बाद हम यहां से बैक चल जाएगा जो आपको दिख रहा होगा तो देखिए यहां पर ATM कार्ड मंगवाने के लिए यहां पर 500 रुपे चार्ज लगेगा जो भी आपका अधार कार्ड में एड्रेस रहेगा वो यहां पर एड्रेस आ जाएगा या फिर आप एड्रेस बदलना चाहते हैं तो यहां से आप अद्रेस बदल सकते हैं और नियू अड्रेस पे कलिक करके उसके बाद यहां से 1.500 देखिए अब यहां पर confirm हो गया है प्लीज वेट यहां पर लिख रहा है देखिए order pending यह 2-4 मिनट में हो जाएगा और आपको डेविट के देखिए order पहले payment successful हो गया है और आपको इस address पर आपका डेविट कार्ड 2-4 दिन में आपको पहुंचा दिया जाएगा देखिए यहां पर यह भी दिखा रहा है आपको रूपिय डेविट कार्ड आपको दिया जाएगा तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा ताकि इसी तरह का हमेंसा आपको वीडियो मिलता रहे तो फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाइबाइब टेक क्या रहा है